नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो सिक्योरिटी सर्कल्स में एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स बात चल रही है और वो ये है कि इंडिया चाइना के बॉर्डर स्टैंड ऑफ में क्या चाइना के द्वारा जो पैंगोंग सो पे आक्रमण की स्ट्रैटेजी फॉलो हो रही है, क्या वो केवल एक स्मोक स्क्रीन की तरह काम कर रही है, यानी कि क्या वो केवल एक पर्दा है जो कि असल में जो मेन टारगेट है उससे भारतीय सेना की अटेंशन को खींच रहा है, और क्या यहाँ पे मेन टारगेट कहीं Depsang Plains तो नहीं है। इस विषय के बारे में हम यहाँ पे आपके साथ चर्चा करेंगे और साथ ही में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि डेप्सांग जो है वो दोनों कंट्रीज़ के लिए इंपॉर्टेंट क्यों है, पहले इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट क्यों है और साथ ही में चाइना के लिए ये इंपॉर्टेंट क्यों बन जाता है। एंड फाइनली हम इस चीज़ पे डिस्कशन करेंगे कि मान लीजिए सिक्योरिटी सर्कल्स का जो ये शक है, मान लीजिए वो सही है, क्या इंडिया यहाँ पे Depsang Plains को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ प्रिपरेशंस कर रहा है या नहीं कर रहा है। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से जिसका नाम है अनिरुद्ध सर। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। StudyIQ की ऐप जिसको कि आप लोग गूगल के प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, इस ऐप के ऊपर हमने एक खास और महत्वपूर्ण कोर्स लॉन्च किया है जो कि आने वाले Prelims के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल साबित हो सकता है। So if you are appearing in the October 4 UPSC CSE prelims, definitely buy this course. इसमें हमने पिछले 10 साल के पेपर्स को सब्जेक्ट वाइज डिस्कस किया है। I am sure ये कोर्स आपको काफ़ी हेल्प करेगा और आपके Prelims के चांसेस को और भी इंप्रूव कर देगा। ऑल राइट, सो हाल ही में जो पार्लियामेंट में चल रहा कर्टेल्ड मानसून सेशन है उसमें हमारे रक्षा मंत्री जी ने एक स्टेटमेंट दिया था regarding the India China border stand off, और यहाँ पर इस स्टेटमेंट में कई सारी बातें की गई। हम कुछ इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स की बात करेंगे। सबसे पहले उन्होंने कहा China illegally occupies around 38,000 square kilometre land in Ladakh, Rajnath Singh ji ने कहा। उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि no force can stop Indian troops from patrolling the Ladakh border. At the same time he also said कि चाइना के जो वर्ड्स हैं और चाइना के जो एक्शंस हैं they don't match, no power can stop patrolling at LAC. And finally उन्होंने यहाँ पर अगर किसी के दिमाग में कोई शक था उसको क्लियर करने के लिए बोला कि no one should have doubts about our determination to protect the India's borders. और इनके इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट पे यहाँ पे पूरे के पूरे पार्लियामेंट ने बेसिकली इनका साथ दिया और कहा कि हम आपके साथ हैं इंडिया चाइना के स्टैंड ऑफ को लेकर, हम यहाँ पे किसी भी तरह का जो है पॉलिटिक्स नहीं खेलेंगे and we basically support what the government is doing right now. लेकिन यहाँ पर इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट में कुछ चीज़ें मिसिंग थी और ये चीज़ें मिसिंग क्या थी, बेसिकली इसमें डेप्सांग के बारे में किसी भी तरह की चर्चा स्टेटमेंट में नहीं की गई थी। स्टेटमेंट में यहाँ पे गलवान वैली के क्लैश के बारे में बात की गई, स्टेटमेंट में पैंगोंग सो में जो रिसेंटली चाइना के द्वारा घुसपैठ हुई उसके बारे में बात की गई, लेकिन Depsang Plains को टोटली इग्नोर किया गया था। यहाँ पर इवन दो कई सारे यहाँ पे मीडिया न्यूज़ एजेंसीज ने उसके बाद इसको कवर किया कि how Depsang Plains is new catchword in India China stand off and why Rajnath is not talking about it. So इसी विषय के बारे में हम बात करेंगे कि असल में Depsang Plains क्या है, क्यों अहम है।
सबसे पहले इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमें Depsang Plains की लोकेशन के बारे में जानना होगा। So let us first know the location of Depsang Plains. आप देख सकते हैं यहाँ पर ये है, आपको इसको बेहतर समझने के, के तरीका है यहाँ पर, ये है आपकी गलवान वैली, ये है पैंगोंग सो का एरिया, ये है चुशुल और ये है चुशुल का पूरा का पूरा सेक्टर, राइट। ये है हॉट स्प्रिंग्स एंड यहाँ पर है आपका दौलत बेग ओल्डी। ये जो काले रंग की रेखा आप देख सकते हैं, this is the Darbuk Shyok Daulat Beg Oldi road और यहाँ पे कहीं पड़ता है Depsang Plains का area. So it is very very close in proximity to the Daulat Beg Oldi का जो आपका मेन स्पॉट है उसके काफ़ी नज़दीक पड़ता है ये Depsang Plains का इलाका। सो, कई सारी न्यूज़ एजेंसीज इसको कवर कर रही हैं और बता रही हैं कि चाइना असल में पीएलए जो है वो डेप्सांग के इलाके में काफ़ी लंबे समय से अपने ट्रूप्स को तैनात करके बैठी है और इंडियंस के पेट्रोलिंग को ब्लॉक कर रही है सिंस अप्रैल या फिर मार्च। अब अगर हम देखें कि पूरा का पूरा जो हिस्ट्री है अभी तक जो पिछले चार पाँच महीने में हुआ है, हमारा जो स्टैंड ऑफ था वो असल में शुरू हुआ था पाँच मई को। पाँच मई को शुरू हुआ था गलवान वैली में, उसके बाद हॉट स्प्रिंग्स के इलाके में, उसके बाद मई सत्रह को पैंगोंग सो में आया, मिड मई में चुशुल में आया एंड जून के सेकेंड वीक में डेप्सांग में आया था, छोटा सा स्टैंड ऑफ हुआ था। लेकिन यहाँ पर कहीं भी हमने रिकॉर्ड में इस चीज़ को नोट नहीं किया कि डेप्सांग में जो स्टैंड ऑफ है वो असल में मई के पहले से ही चलता आ रहा है, अप्रैल या मार्च से ही चलता आ रहा है। आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा दृश्य आपको दिखाता है various points of stand off since the May month, लेकिन कहीं पर भी यहाँ पर अप्रैल मार्च के Depsang Plains की बात नहीं की गई है। सो क्लियरली यहाँ पर अभी तक इंफॉर्मेशन मिसिंग थी, लेकिन फाइनली ये चीज़ सामने आई है जिसमें ये बताया जा रहा है न्यूज़ एजेंसीज के द्वारा कि वहाँ पर पीएलए बैठी हुई है। एंड इसको कंफर्म करने के लिए जो हमारे डिफेंस के ऑफिशियल्स हैं उन्होंने भी इसको कंफर्म किया है। उन्होंने कहा Depsang was an old lingering issue that should not be equated और conflated with the new flash points in Pangong Tso area this years. लेकिन ठीक है, हम इसको बोलते हैं कि चलिए मान लेते हैं डिफेंस ऑफिशियल्स यहाँ बोल रहे हैं कि it should not be equated और कॉन्फ्लेटेड, बट अगर आप आगे देखें उन्होंने साथ ही में इस चीज़ के बारे में भी कहा है even though there is no immediate military stand off at Depsang where there are huge overlapping claims about the LAC, there is no fresh status to change the status quo there, but he also added there is growing concerns in the security circles that China could be diverting India's attention from the far more important Depsang region through its aggressive maneuvers in the Pangong Tso Chushul area. So clearly उन्होंने बोला है कि even though यहाँ पर कोई फ्रेश स्टेटस, यहाँ पे कोई फ्रेश मिलिट्री स्टैंड ऑफ नहीं हुआ है, कोई फ्रेश यहाँ पे उनकी तरफ से कोशिश नहीं हुई है स्टेटस को को बदलने की, लेकिन ये यहाँ पे काफ़ी हद तक पॉसिबल है कि चाइना अपने आक्रामक मैनूवर्स के थ्रू जो पैंगोंग सो में वो कर रहा है, it is possible कि वो इंडिया की अटेंशन को डाइवर्ट करने की कोशिश कर रहा होगा from the very very and the more important Depsang region. यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो एग्जैक्टली जो पॉइंट्स हैं जहाँ पर चाइना इंडियन पेट्रोल्स को ब्लॉक कर रहा है, these points are patrolling point ten, patrolling point eleven, eleven A, 12 and 13, which are well short of India's LAC claims further to the east. ये वाला पर्टिकुलर दृश्य आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये LAC है, एटलीस्ट इंडिया की परसेप्शन LAC की ये वाली है जो लाल रंग की लाइन आप देख सकते हैं, राइट। और यहाँ पर ये है आपका दौलत बेग ओल्डी का जो एयरफोर्स का बेस है, जो कि काफ़ी स्ट्रैटेजिक है, जिसके लिए बेसिकली पूरी की पूरी कहानी शुरू हुई थी। और ये वाला जो इलाका है यहाँ पर है पेट्रोलिंग पॉइंट 10, 11, 12 और यहीं पे बीच में 12A और यहीं पे आपका 13, ये पूरा का पूरा एरिया है। ये है, इसको बोला जाता है वाई जंक्शन या फिर bottleneck area. This is the junction that is called as the Y junction और द बॉटलनेक एरिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि the PLA has deployed over 12,000 troops इस पूरे एरिया को यहाँ पर ब्लॉक करने के लिए, ताकि इंडियन के मिलिट्री के ट्रूप्स यहाँ पे पेट्रोलिंग ना कर पाएँ, उनको ब्लॉक करने के लिए लगभग 12,000 ट्रूप्स यहाँ पे डिप्लॉय किए हुए हैं। So PLA troops camping near the bottleneck area in Depsang, which is around 18 kilometer inside the India's perception of LAC. जैसे ही उनको लगता है कि इंडिया की कोई पेट्रोल पार्टी यहाँ पे पेट्रोलिंग करने आ रही है, वैसे ही वो यहाँ पे एक्शन में आ जाते हैं। अब सबसे पहले before I move forward I want to clear some doubts. इसको वाई जंक्शन क्यों कहा जाता है? सो, यहाँ पर इस पर्टिकुलर इमेज में आप देख सकते हैं वाई जंक्शन इसको इसलिए कहा जाता है, ये वाई जंक्शन इस तरीके से बनता है। So this is the Y junction, ठीक है। इस पिछले वाली इमेज में वाई जंक्शन क्लियर नहीं है, लेकिन इस इमेज में काफ़ी क्लियरली दिख जाता है। Once again this is the Y junction, ठीक है। लेकिन इसको ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बॉटल नेक जंक्शन बोलना। बॉटल नेक जंक्शन इसलिए कहा जाता है बिकॉज ये एक ऐसा इलाका है जहाँ पे इंडियंस को एक्सेस करना काफ़ी मुश्किल है। इसको बॉटल नेक इसलिए कहा जाता है बिकॉज इंडियन व्हीकल्स यहाँ तक पहुँचने काफ़ी मुश्किल हैं, जो कि इंडिया के लिए एक बड़ा एरिया ऑफ कंसर्न बन जाता है। वहीं पर जैसे ही इंडियंस यहाँ पे पहुँचने की कोशिश करते हैं, चाइनीज़ के लिए यहाँ पे आना आसान है, जिसके चलते वो यहाँ पे व्हीकल्स के थ्रू आ जाते हैं और बड़ी मात्रा में आ जाते हैं, जिसकी वजह से वो इंडियंस की पेट्रोल पार्टी को भी यहाँ पर रोक सकते हैं। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा कंसर्न है जिसको अभी तक हम लोग इग्नोर कर रहे थे, अभी तक यहाँ पे इवन हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने इसको एक्नॉलेज नहीं किया था। फाइनली सवाल ये आता है कि चलिए इंडिया के लिए तो हम काफ़ी हद तक समझ सकते हैं कि इंडिया इसमें इंटरेस्टेड क्यों है। इंडिया इसमें साफ-साफ जो बात है इंटरेस्टेड है because of the Daulat Beg Oldi का जो हमारा एयरफोर्स बेस है। इसी के चलते हमने D S D B O road बनाई थी so that Daulat Beg Oldi का जो एयरफोर्स बेस है यहाँ पर हम जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उनको पहुँचा सकें। लेकिन सवाल ये आता है कि चाइना इसमें इंटरेस्टेड क्यों है। चाइना इसमें इंटरेस्टेड है बिकॉज उसका एक काफ़ी इंपॉर्टेंट हाईवे पड़ता है which goes by the name of G two hundred nineteen. मैंने अपनी पुरानी वीडियोस में भी इसका कुछ ना कुछ रेफरेंस दिया है। जी टू हंड्रेड नाइनटीन का जो हाईवे है ये कनेक्ट करता है तिब्बत के ऑटोनॉमस रीजन को to Xinjiang autonomous region. Again इस फिगर में आप देख सकते हैं G two G two hundred nineteen highway की लोकेशन। सो ये है आपका Depsang Plains, ये है आपका दौलत बेग ओल्डी, ये वाला जो आपकी ब्लैक रंग की आप देख सकते हैं line, this is the G two hundred nineteen highway, right. और जी टू हंड्रेड नाइनटीन हाईवे असल में ये होते हुए जाती है अक्साई चिन से।
एंड इस पर्टिकुलर मैप में और क्लियरली देख पाएंगे, ये है आपका तिब्बत का एरिया। तिब्बत के एरिया से स्टार्ट होते होते चाइना का जो सबसे उत्तरी प्रोविंस है, यहाँ पर नॉर्थ वेस्ट में प्रोविंस है Xinjiang province, famous for the Uyghur Muslims, वहाँ पर ये कनेक्ट करता है। चाइना इस पर्टिकुलर स्ट्रैटेजिक हाईवे को प्रोटेक्ट करने के लिए बेसिकली डेप्सांग में इंटरेस्टेड है। This is the main reason why China is interested. अब फाइनली एक सवाल जो बच जाता है कि जो भी यहाँ पे सिक्योरिटी सर्कल्स में बातचीत हो रही है, क्या ये थ्रेट, क्या ये यहाँ पर जो चुनौती है वो असल में रियल है या फेक है? So again referring to senior military officials, उनका मानना है कि जी हाँ, ये थ्रेट काफ़ी रियल है और उनको ये भी लगता है कि it is highly possible India could be playing into the hands of China by trying to delink Depsang for the friction points to the south and allowing the PLA to get away with what it wants. क्योंकि उनको ये लगता है कि कंप्लीट अटेंशन आज की डेट में इंडियन मिलिट्री की, इंडियन गवर्नमेंट की पैंगोंग सो पर है, गलवान वैली पर है, हॉट स्प्रिंग्स में है और कोई भी डेप्सांग के बारे में बातचीत नहीं कर रहा, सोच नहीं रहा है। So it is highly possible कि हम चाइना के ही हाथों में खेल रहे हैं एंड इट इज़ पॉसिबल कि the PLA might get away with what it wants. But अग, अब मान लीजिए कि ये थ्रेट मान लीजिए रियल है, उस केस में क्या भारत की सेना यहाँ पे कुछ प्रिपरेशंस कर रही है? सो जी हाँ, हमने प्रिपरेशंस की हुई हैं। इंडिया ने भी यहाँ पे काउंटर डिप्लॉयमेंट की हुई है विद टू एडिशनल ब्रिगेड्स और हर ब्रिगेड में लगभग 3000 के आसपास ट्रूप्स हैं और साथ में हमने टैंक्स को भी डिप्लॉय किया हुआ है, मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री रेजिमेंट्स को भी डिप्लॉय किया हुआ है in the Depsang table top plateau area. और यहाँ पर एट द सेम टाइम केवल डेप्सांग में ही नहीं, भारत की कई सारे यहाँ पे जो प्लाटून्स हैं वो डीबीओ में भी लोकेटेड हैं। सो काफ़ी नज़दीक के एरिया में हमारे अच्छे खासे मात्रा में ट्रूप्स लोकेटेड हैं। सो इसमें कोई शक नहीं कि हम प्रिपेयर्ड हैं या नहीं हैं। बट मान लीजिए कि यहाँ पर भी कोई और प्रॉब्लम हो जाती है, आगे जाके वे फॉरवर्ड क्या है, what is the way ahead जो कि इंडिया को यहाँ फॉलो करना चाहिए। So again quoting the military officials, उनका यही मानना है कि यहाँ पर कोई वे फॉरवर्ड नहीं है एक्सेप्ट द फैक्ट कि हमें कोशिश करनी चाहिए कि हमें अपने पेट्रोलिंग पॉइंट्स को वापस छीन लेना चाहिए, राइट। हमें अपने पेट्रोलिंग पॉइंट्स को वापस यहाँ पर एसर्ट करना चाहिए कि ये पेट्रोलिंग पॉइंट्स हमारे हैं, चाइना का ये क्लेम यहाँ पे कंप्लीटली गलत है। और यही एक तरीका है यहाँ से चाइना को बेसिकली बाहर निकालने का। With that I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.